Hello everyone, welcome to Education Rise. इस क्लास में हम जो हमारा चैप्टर है English class 12th के लिए first chapter the last lesson, इसकी summary मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आइए शुरू करते हैं the last lesson summary. आ, सबसे पहला जो सीन है वो है लेट फॉर स्कूल। फ्रेंड्स जो है नरेटर ऑफ this lesson, वो स्कूल के लिए उस दिन आ, देर से स्कूल के लिए रवाना होता है। तो आइए करते हैं शुरू। पहला पॉइंट है द नरेटर यानी Franz started for school very late that morning. उस दिन स्कूल के लिए काफ़ी देर से फ्रेंड्स रवाना होता है। He feared his class teacher M Hamel. उसके क्लास टीचर का नाम था एम हैमेल और वो उससे काफ़ी डरता था, भयभीत होता था। He would question the students on participles. अब उस दिन स्टूडेंट्स से एम हैमेल द्वारा पार्टिसिपल्स पर क्वेश्चन पूछे जाने थे। <clears throat> The narrator didn't know even the first word about them. और नरेटर यानी फ्रेंड्स जो है वो उस टॉपिक यानी पार्टिसिपल्स पर एक भी अक्षर नहीं जानता था, एक शब्द उसे नहीं आता था, यानी उसे कुछ भी उस टॉपिक के बारे में याद नहीं था, पता नहीं था। ही फियर्ड अ स्कोल्डिंग, इसलिए वो डरता था कि उसे डांटा जाएगा। He thought of running away and spending the day out of doors. इसलिए उसने सोचा कि मैं स्कूल से भाग जाऊं और आज का दिन मैं स्कूल से बाहर बिताऊं। The weather was very warm and bright. मौसम काफ़ी गर्म और चमकीला था। On his second thought he decided otherwise. लेकिन उसका एक और दूसरा विचार उसके दिमाग में आया। उसने कहा कि नहीं, मैं भागूंगा नहीं, मैं स्कूल जाऊंगा। He hurried off to school. इसीलिए वो जल्दी जल्दी स्कूल की तरफ रवाना हुआ। Now the second scene. अब दूसरा जो सीन शुरू होता है, crowd in front of the bulletin board. उस दिन उस बुलेटिन बोर्ड के सामने काफ़ी भीड़ थी। तो आइए देखते हैं इस सेकेंड सीन के कुछ important points. As Franz walked past the town hall, जैसे ही फ्रेंस टाउन हॉल के पास से गुजरा, he saw a big crowd in front of the bulletin board. तो उसने उस बुलेटिन बोर्ड के सामने काफ़ी भीड़ देखी। For the last two years all the bad news had come from there. पिछले दो वर्षों से जितनी भी बुरी खबरें आई थी इन लोगों के लिए, वो सभी यहीं से आई थी, इस बुलेटिन बोर्ड से इन लोगों को पता चली थी। The people got the news of the lost battles and other important information only from there. यहाँ के लोगों को जो भी बुरी खबरें मिली थी, जैसे युद्ध में हार जाना और बाकी जो खबरें थी, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, दूसरी जो भी महत्वपूर्ण खबरें थी, वो सारी इनको इसी बुलेटिन बोर्ड से जो है वो मिली थी। Now third scene, usual calm at school. School में सामान्यतया जो शांति रहती थी।
उसके बारे में यहाँ पर कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। ये summary है जो हमने डिटेल स्टडी पहले कर रखी है। एग्जाम से पहले एक बार आपका रिवीजन करवाने के लिए मैं ये आपको summary करा रहा हूँ और उसके बाद में जो लाइव क्लास होगी उसमें हम इसके एमसीक्यूज़ कर लेंगे। उसके बाद में फिर से आपको इसके Question Answers के वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो इस प्रकार आपकी कंप्लीट एक बार तैयारी हो जाएगी एग्जाम से पहले। और इसके पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो हमारे जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। यूजुअली यानी सामान्यतया, when the school began, जब स्कूल शुरू होता था, there was a lot of hustle and bustle, तो स्कूल में बहुत ही ज़्यादा शोरगुल हुआ करता था। The opening and closing of desks and lessons orally repeated loudly, loudly in unison created a lot of commotion. तो वहाँ पर, अ, शोरगुल किस बात का होता था कि opening and closing of desk, यानी जो डेस्क होते थे उनको खोलना और बंद करना, साथ ही साथ सामूहिक रूप से यूनिसन, ए, जो है, यूनिसन का मतलब होता है सामूहिक रूप से जो स्टूडेंट्स होते थे वो, अ, मौखिक रूप से बोल करके जो उनके लेसन्स होते थे उनको रिपीट करते थे, उस वो भी आवाज़ आती थी। And created a loud commotion, बहुत ही ज़्यादा शोरगुल इन चीज़ों से होता था, सामान्यतया स्कूल में ऐसा होता था। But now it was all so still, लेकिन आज सब कुछ शांत था, बिल्कुल किसी प्रकार की कोई हलचल कोई शोरगुल नहीं था। He could depend on the commotion to get to his desk without being noticed. और वो ये विश्वास करता था कि जो शोरगुल होगा उस शोरगुल के बीच में वो बिना किसी को दिखाई दिए चुपचाप अपने डेस्क पर जाकर के बैठ जाएगा। But now he went in before everyone. लेकिन चूंकि आज शोरगुल नहीं था, आज तो बिल्कुल शांति थी, है ना, now it was all still, so उसे, आ, सबके सामने जो है अपनी बे-, बेंच पर जाना पड़ा। He blushed and was quite frightened. अब वो काफ़ी शर्मिंदा था और काफ़ी डरा हुआ था, भयभीत था कि मुझे डांटा जाएगा। But nothing happened, no punishment, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, ऐसे, ऐसा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जो उसने सोचा था, कोई पनिशमेंट उसे उस दिन नहीं मिला। M Hamel saw and asked him very kindly to take his seat. M Hamel ने उसे देखा, आ, क्लास में जाते हुए और उसे बहुत ही, आ, दयालुतापूर्वक उसे अपनी सीट पर बैठ जाने के लिए कहा। The last lesson, अब देखते हैं last lesson वाला सीन क्या है, इसको देखते हैं। M Hamel was in formal clothes that he wore only on inspection and prize days. अब आज एम हैमेल जो है वो औपचारिक ड्रेस पहने हुए थे और ये ड्रेस वो सामान्यतया इंस्पेक्शन के दिन या फिर जो प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन डेज होते थे उस दिन जो वो पहना करते थे वो ड्रेस आज पहने हुए थे। सामान्यतया जो ड्रेस पहनते थे वो नहीं थी। The whole school seemed quite strange and silent. आज पूरा का पूरा स्कूल उन्हें बिल्कुल विचित्र और एकदम शांत लगा दिखाई दिया। The most surprising thing was the presence of the village elders. और उस दिन जो सबसे मोस्ट जो सरप्राइजिंग थिंग थी, सरप्राइजिंग थिंग जो थी, सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित कर देने वाली जो चीज़ उन्होंने देखी वो ये थी कि वो जो बैक बेंचेस थी वहाँ पर विलेज के जो एल्डर्स थे वो वहाँ पर बैठे हुए थे, लोग जो है वो गांव के आए हुए थे।
They were sitting quietly on the back benches. वो पीछे की जो बेंचेस थी, बेंचेस थी वहाँ पर वो बिल्कुल चुपचाप शांति से बैठे थे। तो ध्यान रखिएगा, अगर प्रश्न बनता है कि what was the most surprising thing that day, तो मोस्ट सरप्राइजिंग थिंग जो वो ये थी कि, uh, there were Uh, elders, uh, people of the, of that village and they were, uh, sitting on back benches. वो, uh, जो है बैक बेंचेस पर बैठे थे चुपचाप शांति से, काफ़ी गंभीर। Next, M Hamel mounted his chair and spoke in a grave and, and gentle tone. M Hamel, उसके बाद में एम हैमल अपनी कुर्सी पर बैठे और काफ़ी गंभीर और एक, एक विनम्र आवाज़ में उन्होंने कहा, my children this is the last lesson I shall give you. कहा मेरे बच्चों, आइए जो मैं तुम्हें लेसन जो देने जा रहा हूँ ये मेरा अंतिम लेसन होगा। This is the last lesson I shall give you. ये जो मैं तुम्हें आज जो पढ़ाने जा रहा हूँ ये पाठ तुम्हारा अंतिम पाठ होगा। He told them that an order had come from Berlin. उन्होंने कहा कि बर्लिन से एक आदेश आया है कि आज के बाद आपको जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी, फ्रेंच का अंतिम लेसन रहेगा। Only German would be taught in the school of Alsace. Alsace और लोरेन दो डिस्ट्रिक्ट थे, ध्यान रखिएगा, दोनों ही डिस्ट्रिक्ट में अब केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी, आगे से फ्रेंच भाषा का ये मेरा अंतिम अध्याय होगा। The new master would join the next day. कल ही तुम्हारा नया मास्टर जो होगा जर्मन भाषा का वो कल आ जाएगा। And it was their last lesson in French. French भाषा का तुम्हारा ये अंतिम अध्याय है। ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, एक एक पॉइंट में से प्रश्न बन सकता है। ये था कि ये कौन सी भाषा का अंतिम लेसन था, तो फ्रेंच भाषा का अंतिम लेसन था। न्यू टीचर कब ज्वाइन करने वाला था, तो next day new teacher join करने वाला था। कौन सी भाषा आगे उन्हें पढ़ाई जानी थी अल्सेस और लॉरेन में, तो उन्हें जर्मन भाषा पढ़ाई जानी थी। और फिर क्या कहा है कि ऑर्डर जो है वो कहाँ से आया था, तो ऑर्डर बर्लिन से आया था। और एम हेमेल ने बच्चों से क्या कहा था, कहा था my children this is the last lesson I shall give you. तो मैं तुम्हें आज जो पढ़ाने जा रहा हूँ ये मेरा अंतिम पाठ होगा। ये सारी प्रत्येक लाइन से एक एक क्वेश्चन बनेगा, इसलिए आप ध्यान से इन पूरे चैप्टर को पढ़ लीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सडन लव फॉर फ्रेंच। इसके बाद की जो घटना है दृश्य है उसके कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पर देख लेते हैं। The narrator felt sorry for not learning his lessons in French. अब जो नैरेटर था फ्रेंच, उसे काफ़ी, उसे काफ़ी दुख महसूस हुआ कि मैंने फ्रेंच भाषा में मेरे लेसन्स याद नहीं किए थे। He never liked his books. पहले उसने कभी अपनी किताबों को पसंद नहीं किया था। ये सारी चीज़ें अब उसे अचानक याद आ रही है जैसे ही एम हेमेल ने कहा कि मेरा अंतिम अध्याय है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। He didn't have any interest in grammar and history. उसका ग्रामर और हिस्ट्री में उसने कभी रुचि नहीं ली थी। वो सारी चीज़ें अब उसे आज याद आ रही हैं कि काश मैंने ये सब पढ़ लिया होता। But now he developed a fascination for them. लेकिन अब, अब इन सारी चीज़ों के प्रति उस, उसके अंदर एक आकर्षण जागृत हुआ, फैसिनेशन उसके प्रति जागृत, जागृत हुआ है ना। ग्रामर, हिस्ट्री, उसकी किताबें, उसके अध्याय, अपनी भाषा, सबके प्रति उसके मन में एक आकर्षण पैदा हुआ। And even he started liking M Hamel. यहाँ तक कि एम हैमेल को भी उसने पसंद करना शुरू कर दिया। एम हैमेल भी अब उसे अच्छे लगने लगे, जो कि बिल्कुल वो पसंद नहीं करता था फ्रेंच हैमेल को। The idea that he would not teach them any more.
Made Franz forget all about his ruler. और इस विचार ने तो कि अब आगे से वो उन्हें नहीं पढ़ाएँगे, एम हैमेल आगे से फ्रेंच और इनके बाकी स्टूडेंट्स को, अल्सेस के स्टूडेंट्स को नहीं पढ़ाएँगे, इस विचार ने तो फ्रेंच को वो सब कुछ भुला दिया जो पहले जिस चीज़ से वो डरता था, एम हैमेल और उसके रूलर से, उसके डंडे से डरता था, ये सारी चीज़ों को ही भुला दिया। He even forgot how cranky his teacher was, और वो तो यहाँ तक भी भूल गया कि उसका टीचर कितना क्रैंकी था। Now it was his turn to recite, और अब बोलने की उसकी बारी थी, यानी अब ये मन ही मन उसके विचार चल रहे थे और अब उसकी बोलने की बारी भी आ चुकी थी। But he got mixed up and confused, लेकिन जैसे वो खड़ा हुआ वो सब कुछ मिक्स हो गया उसके दिमाग में और वो कंफ्यूज हो गया, वो अपना जवाब नहीं दे पाया जो फ्रेंच को पूछा गया था एम हैमेल द्वारा, वो उसका जवाब नहीं दे पाया। M Hamel didn't scold him, लेकिन तब भी एम हैमेल ने उसे डांटा नहीं। एंड नेक्स्ट पॉइंट है एम हैमेल ग्लोरीफाइज फ्रेंच। अब यहाँ पर जब वो विफल हो गया, अपना जवाब नहीं दे पाया, तो उसके बाद में हैमेल जो है उस फ्रेंच भाषा को ग्लोरीफाई करते हैं, उसका महत्व बताते हैं। M. Hamel showed his concern that people of Alsace generally, uh, generally give no importance to French. M. Hamel ने कहा कि सामान्यतया जो अल्सेस के लोग हैं उन्होंने फ्रेंच भाष फ्रेंच जो भाषा है उसका महत्व नहीं समझा। They put off learning their own native language. उन्होंने अपनी स्वयं की मातृभाषा को सीखना सीखने को वो टालते रहे, है ना, वो सीख नहीं पाए। पुट ऑफ का मतलब होता है स्थगित करना, वो उन्होंने सीखा नहीं अपनी मातृभाषा को। French was not the only exception. लेकिन इसमें अपवाद, फ्रेंच एकमात्र अपवाद नहीं था, वो एकमात्र गलती इसमें फ्रेंच की नहीं थी। Many others were also guilty on this count. इसके लिए बाकी लोग भी जो है वो दोषी थे। He declared that the French language was the most beautiful language in the world. अब यहाँ पर एम हैमेल ने ये घोषणा की कि पूरे संसार में सबसे ज़्यादा अगर ब्यूटीफुल कोई लैंग्वेज है तो वो थी French language. It was the clearest and most logical. अब ये ब्यूटीफुल क्यों थी? Because it was the clearest, सबसे सरल भाषा थी और सबसे लॉजिकल तार्किक भाषा थी, इसीलिए उसे जो सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज कहा है। They must guard it among themselves and never forget it. इन्हें इस भाषा को, यानी यहाँ के लोगों को अपनी मातृभाषा को सुरक्षित रखना होगा और इसे भूलना नहीं है। It appeared that M. Hamel wanted to give them all he knew before going away. ऐसा लगा कि एम हैमेल जो कुछ भी जानते थे वो सब कुछ आज ही इनको सिखा देना चाहते थे, ऐसा प्रतीत हुआ। एंड अंतिम सीन है वीव ले फ्रेंच, यानी long live French, French France अमर रहे। All at once the church clock struck twelve. उसी समय चर्च की घड़ी में 12 बजे का समय जो है दर्शाया गया। And the trumpets of the Prussian soldiers sounded under their windows. और उनकी खिड़की के नीचे से जो प्रशियन सोल्जर्स थे उनके ट्रम्पेट्स, उनकी तुरैया, उनके बाजे जो है वो बजते हुए दिखाई दिए। M Hamel stood up very pale in his chair. अब एम हैमल अपनी कुर्सी पर खड़े हुए बिल्कुल काफ़ी उदास थे और काफ़ी भावुक थे। He tried to speak but something choked him. उन्होंने बोलने का प्रयास तो किया लेकिन किसी चीज़ ने उनके गले को अवरुद्ध कर दिया। He couldn't speak, वो नहीं बोल पाए। Then he turn to the black board. उसके बाद वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं। He took a piece of chalk and wrote large as he could. और उसके बाद में उन्होंने एक चौक का टुकड़ा लिया और जितना बड़ा वो लिख सकते थे उतना बड़ा उन्होंने लिखा। क्या लिखा, इस लाइन को याद कर लीजिएगा, परीक्षा में पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में क्वेश्चन आएगा, या फिर अगर, उम, वन लाइनर सिंगल क्वेश्चन में भी पूछ, पूछा गया, सिंगल वर्ड में भी, तो वहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा vive la France. It means long live France. कोष्टक में आप ये लिख सकते हैं लॉन्ग लिव फ्रांस, लेकिन आपको, आ, ये, ये तो सीखना पड़ेगा vive la France. And then the अंतिम line, the last line, then without a word he made a gesture to them with his hand. अपने हाथों से उन्होंने बच्चों को इशारा किया, school is dismissed, school complete हो गया, you may गो, आप जा सकते हैं। और इसी के साथ हम अपना ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, इसी प्रकार के और अगर वीडियोस आप चाहते हो तो जो नए स्टूडेंट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसे शेयर करें और हमारी लाइव क्लास अवश्य ज्वाइन करें। Thank you for watching this video.